तो अभी हम देखते हैं कि row span and call span को हम कैसे यूज कर सकते हैं तो row span and call span इस्तमाल होते हैं rows और column को merge करने के लिए लेकिन इसका utilization कैसे हो तकता है इसको हम एक basic example के जरीए समझाएंगे फिर जो assignment आपको दिए वो आप बनाने कुछ करना नहीं बनेगा तो इसे तो इसके लिए सिंपल सामें क्या करना होता है कि यहां से एक new file ले लेते हैं सेफ कर दें सको और यहां पर row span and call span basic dot html के नाम से एक वेब पेज में सेफ कर देता हूं shift किया वन दबाया और यहां पर लिए और स्टेंडिंग रोइस पैन और इस पर इसके बाद हमने एफ फ़ाया और फ़ाया और यहां से क्लिक करते हैं एच वन यहां पर रखते हैं प्रक्ते हैं ठीक है अब देखें मैं आप उसको समझाने का एक असान दरीका बताता हूं कि मिसाल के दुरूब बनाए एक टैबल का एलिमेंट यूज किया और यहां पर लिया एक टीएच टैबल वॉटेबर जो भी ले लें उससे कोई फरक्त निपड़ता है मैं ऐसी टीडी ले लेता हूं चल इकको ले लेते हैं डीएच हरी आप यहां पर लेलेते हैं वहर यहां पर यहां पर लेले लेते हैं यहां पर क्लिक्स होरॉ搬 ऑद नेर से तो इस तरह का मामला होगा तो उसके बाद हमें और यहां कर देना है और यहां सब्सक्राइब कर देना है तो पांच के बाद क्या आएका यहां पर नो आजाएगा यहां पर 10 आजाएगा फॉर्टीन फिफ्टीन देन सिक्स्टीन ठीके चार रोज के लिए काफी इतना काम कर लेते हैं रिप्रेश कर लेते हैं यहां पर पर लगा देते हैं और यहां तरह से नजर आ रहा है अब यह एक एक्स्ट्रा गया 1234 कि इसके मैं शाहिए लिखा नहीं था खाली था अब सभी आपको यह तो हमारे पास इस तरह से 16 कॉलम कितने कॉलम है अरे 16 सेल हैं कॉलम का है सोरे होगे सारे कि दरें ठीक है अब सवाल आपका पहला यह है कि हम चाह रहे हैं कि दो तीन चार मिलकर एक सेल बनाएं में कि मदब किया करेंगे थीज़क करेंगे अब यहां पर एच टैम inbox आरवे qui होगा बश्यां थार ख़लगा एससे मर्गी होगा हाथ ऐसे होगा थीए थो से 4 उस लेके 4 तक merge करेंगे, कैसे करेंगे, यह देखे, अब हमें 2 से merge करना है, तो 2 के TH में जाके लिखेंगे, क्या लिखेंगे, call, spend, equal to double quotation, कितने cell होंगे merge, 1, 2, 3, तो value pass करेंगे 3, हाँ वई, अब मैं refresh करने जा रहा हूँ, क्या होगा, इबराहीम से पूछना, इबराहीम क्या होगा, option A, यह तीनों cell merge होके एक हो जाएंगे, और उस cell में लिखा जाएगा, 2, 3, 4, option B, यह तीनों cell merge तो हो जाएंगे, लेकिन 3 और 4 extended दो आगे चले जाएंगे, extended हो जाएगा, very good, yes हो जाएगा, तो अब इसका हल क्या है, हल क्या है, अब भाई, simple सा हाल है, अब इन दोनों को delete कर देंगे हम, और 2, 3, 4 में लिख देंगे, तुम्हारे समझने पर रहे न, ठीक है, समझ में आ रही है बात यह, यानि समझ में आई, तो इस तरह से हो गया यह आपका call span, कॉलम को span कर दिया, ठीक है, अब हम आ जाते हैं, 6, 10 और 14, 6, 10 और 14, इसको merge करना है, कैसे करेंगे, अब जब हम row को span करेंगे, तो हमेशा थाखन, top to bottom merge होगा, top to, bottom to top नहीं होगा, always keep in mind, तो हमें क्या करना पड़ेगा, 6 वाले के, टीडी पे जाके, लिखना पड़ेगा, row span मिलाके, और वहाँ पे लिख देंगे value 3, तो same impact पड़ेगा, ये तो merge होगा है, और वो कहां चलेगा है, वो दो भार extended में चलेगा है, यानि के ये दो इदर आगए, ये दो और आगए, ये दो आगभार निकल गए, बाज समझ में आई, यही confusion point होता है, तो ये मैंने number लिख दिया आपको समझाने के लिए, ये number से आफ जली समझ जाएंगे, टेक्स लिखता तो नामों से फिर पड़ावर पहुंजाता आपको, तो अब क्या करेंगे, seven और eight वाले दोनों cells को फारिक कर देंगे, यहां से, और यहां पर refresh कर देंगे, ठीक है, भाई फारिक कर दिया तो ये तो पूरी रो चली गई, इस तरह से, तो इस तरह से जब यह हुआ, seven और eight को नहीं करेंगे, अब यह थोड़ा सा यही समझना था, यह एक पेंट मैं रो इस पेंट हटा रहूं, दुबारा से समझ लें, देखें, six, ten और 14 को करना है, अब इसमें समझना है, six है रो नमबर two में, ten है रो नमबर three में, और 14 है रो नमबर four में, तो रो नमबर two के six पे जब आप लिखेंगे ना, रो इस पेंट three, तो आपको delete करना होगा, रो नमबर three का second वाला टीडी, रो नमबर four का second वाला टीडी, क्योंकि ये मर्ज ऐसे हो रहा है, एक रो में नहीं हो रहा है, ये ऐसे दिप्लेट रो में जा रहा है, तो इसका solution ये निकलेगा, अगर आप यहां लिखते हैं, रो इस्पैन और equal to three, तो फिर आपने ये थी second रो, अब इसकी जाएगे third रो में, और इसका second वाला इसको यहां से 10 को delete करेंगे, वारा 10 को delete करेंगे और 14 को delete करेंगे, 10 डिलीट हो गया और 14 यहां से डिलीट हो गया, अब यह set हो जाएगा, आई बस समझ में, अगर कोई confusion है तो फूछ लो, बाकि type हम उसके अंदर कर देतें जाके, 6 के साथ कर देंगे, 6, 10, and 14, ठीक है, अब 6, 10, and 14 यह से आथे, मुझे तो ऐसे दिखाने थे, तो यहां पर हम एक इसका BR यूज कर लेंगे, BR क्यूज यूज कर रहे हैं, for line break, समझ में ही बात यह, ठीक है, अब समझ में आगे है, रोस्पैन और कोलस्पैन कैसे यूज होना है, जाना, ठीक है,